Hello students, I am Dr.Raju Sharma. आज हम अध्ययन करेंगे सूडान तुल्य प्रदेश एवं उष्ण मानसूनी प्रदेश की जलवायु का। सूडान तुल्य प्रदेश 5 डिग्री से 22 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य स्थित है। इन प्रदेशों का विस्तार अफ्रीका महाद्वीप के सूडान, पूर्वी अफ्रीका का पठार और जिम्बेजी बेसिन में, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के गायना पठार और ब्राजील के पठार और ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलियन सवाना में है। सूडान तुल्य प्रदेश की जलवायु गर्म और साधारण आर्द्र होती है। यहाँ ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान 28 डिग्री सेंटीग्रेड से 33 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। शीत ऋतु में औसत तापमान 18 डिग्री से 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। वार्षिक तापांतर बहुत कम, केवल 5 डिग्री से 10 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। वर्षा ग्रीष्म ऋतु में होती है। वर्षा का वार्षिक औसत 50 से 160 सेंटीमीटर है। भूमध्य रेखा के निकटवर्ती भागों में अधिक वर्षा होती है। सुदूर भागों में वर्षा का औसत 50 सेंटीमीटर ही रह जाता है। यदि प्राकृतिक वनस्पति की दृष्टि से देखा जाए तो उच्च तापमान और साधारण वर्षा के फलस्वरूप इन प्रदेशों में लंबी और घनी घास, जो घास है वो मिलती है और कहीं कहीं पर वृक्ष भी उग जाते हैं। अतः ये घास के मैदानों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। इन घास के मैदानों में कहीं कहीं वृक्ष भी मिलते हैं, इसी कारण इन्हें पार्कलैंड भी कहते हैं। सूडान तुल्य जलवायु प्रदेशों में मिलने वाले अधिकांश पशु शाकाहारी हैं, जिनमें जिराफ, नीलगाय, सांभर, बारहसिंगा, हिरन, खरगोश, कंगारू प्रमुख हैं। साथ ही शेर, चीता, लकड़बग्घा, भेड़िया, तेंदुआ जैसे हिंसक पशु भी मिलते हैं। दलदली भागों में गेंडा और नदियों में मगर और दरियाई घोड़े मिलते हैं। नेक्स्ट है उष्ण मानसूनी प्रदेश।
मानसूनी प्रदेशों की स्थिति उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्धों में आठ डिग्री से तीस डिग्री अक्षांशों के मध्य है। ये प्रदेश भूमध्य रेखा से उत्तरी और दक्षिणी भागों में, महाद्वीप के पूर्वी भागों में एवं मध्यवर्ती भागों में स्थित हैं। इन प्रदेशों का विस्तार एशिया महाद्वीप के फिलीपाइन द्वीप समूह, हिंद चीन, दक्षिणी चीन, Thailand, Burma Thailand, Burma, Bangladesh, Bharat, Pakistan, Africa के पूर्व की ओर मालागासी और मोजाम्बिक में और ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी भाग में, लैटिन अमेरिका महाद्वीप के कैरेबियन तट और मध्य अमेरिका, मैक्सिको और ब्राज़ील के पूर्वी तटीय भाग में है। यदि यदि जलवायु की दृष्टि से देखा जाए तो मानसूनी जलवायु प्रदेशों में जलवायु उष्ण और आर्द्र होती है। इन प्रदेशों में वार्षिक तापांतर भी अधिक मिलता है। उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु अप्रैल से सितंबर मास तक रहती है। इस ऋतु में इन प्रदेशों में अत्यधिक गर्मी पड़ती है, जबकि औसत तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में तापमान उनचास डिग्री सेंटीग्रेड तक और मध्य मैक्सिको में 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक मिलता है। ग्रीष्म ऋतु गर्म और नम होती है। यह शीत ऋतु नवंबर से फरवरी माह तक रहती है। इस ऋतु में साधारण ठंड पड़ती है। शीत ऋतु का औसत तापमान पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड से अट्ठारह डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। भारत के उत्तरी भाग में न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से भी नीचे गिर जाता है। यहाँ बीस डिग्री से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड तक तापांतर रहता है। यह तापांतर समुद्र तट पर दस डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम रहता है। शीत ऋतु में वर्षा कम होती है, यानी कि शीत ऋतु शीतल और शुष्क होती है। मानसूनी जलवायु वाले प्रदेशों में वर्षा ग्रीष्म ऋतु में अधिक होती है। दक्षिणी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में यदि तुलना की जाए तो दक्षिणी गोलार्ध की अपेक्षा उत्तरी गोलार्ध में स्थिति में जो प्रदेशों की स्थिति है तो ये जो दक्षिणी गोलार्ध हैं, उनकी अपेक्षा उत्तरी गोलार्ध में जो मानसूनी प्रदेश हैं, वहाँ वर्षा अधिक होती है। इस ऋतु में वर्षा का औसत 100 डिग्री से 150 सॉरी 100 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर तक रहता है। समुद्र तटीय और पवनावर्ती प्रदेशों में वर्षा अधिक होती है। शीत ऋतु में वर्षा केवल सुदूर दक्षिणी पूर्वी भारत, कैरेबियन तट, मालागासी और उत्तरी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में होती है। शीत ऋतु की वर्षा का औसत 10 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर रहता है। मानसूनी प्रदेशों में होने वाली वर्षा बहुत ही अनिश्चित और असमान होती है। यदि प्राकृतिक वनस्पति की दृष्टि से देखा जाए तो मानसूनी प्रदेशों में तापमान और वर्षा की भिन्नता के कारण भिन्न भिन्न प्रकार की वनस्पति मिलती हैं, क्योंकि यहाँ पर प्राकृतिक वनस्पति वर्षा पर निर्भर करती है। अधिक वर्षा वाले प्रदेशों में सदाबहार वन मिलते हैं। प्रमुख वृक्ष हैं नारियल, चंदन, महोगनी, रबड़। सामान्य वर्षा वाले क्षेत्रों में मानसूनी वन मिलते हैं। इन मानसूनी वनों में वृक्ष चौड़ी पत्ती वाले होते हैं। ये पतझड़ वृक्ष हैं जो वर्ष में एक बार अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं। इन वनों में प्रमुख वृक्ष हैं साल, सागौन, आम, शीशम और नीम। साधारण वर्षा या 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले प्रदेशों में घास के मैदान और नीम, बबूल, पलास, चंदन, महुआ, खेजड़ा आदि के वृक्ष मिलते हैं। यहाँ के जो घास के मैदान हैं वहाँ शाकाहारी और मांसाहारी दोनों ही प्रकार के जीव पाए जाते हैं। तो बच्चों, आज हमने सूडान तुल्य जलवायु प्रदेशों का अध्ययन किया और उसके साथ ही उष्ण मानसूनी जलवायु प्रदेशों का अध्ययन किया। नेक्स्ट टाइम दूसरे जलवायु प्रदेशों का अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए a very happy learning and have a good day. Thank you.